हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के कोर्स में देखेंगे कि हम Homepage को कैसे सेट करेंगे फ्रंट पेज पे। मान लिया जाए कि आप कोई भी पेज बनाते हैं, मान लो आपने बहुत सारे पेज बनाए, आपको फ्रंट पेज बताना है कि ये पेज आपका पहली बार क्या होना चाहिए, कॉल होना चाहिए, जैसे ही मैं वेबसाइट को क्या करूं, ओपन करूं। क्योंकि अभी क्या हो रहा है, अभी जो मैं आपको क्लियर बताता हूं, WordPress की इस वेबसाइट में होता क्या है कि जब आप कोई वेबसाइट बनाते हैं तो वो ब्लॉग वाले पेज को पहले नंबर पे कॉल करता है। अपने को क्या करना है, अपने को बताना है कि ये Homepage को पहले नंबर पे कॉल करे और ब्लॉग पेज को वो किसी और पेज पे कॉल करे। वो भी हम प्रोसेस क्या करेंगे आगे देख लेंगे। अभी हम देखना चाहते हैं कि हम फ्रंट पेज सेट करना चाहते हैं, फ्रंट पेज पे हम कोई सा भी पेज क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ये सारा हम प्रोसेस क्या करेंगे अभी देखेंगे। ये बहुत ही सिंपल होगा वे, मैं इसको दो तरीके से बताऊंगा जिससे आपको क्लियरिटी हो जाएगी कि मैं कहां कहां से इसको सेट कर सकता हूं। तो चलिए हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखिए अब देखिए मैं आपको बताता हूं, मैं यहां से क्या करता हूं, वेबसाइट को विजिट करता हूं। विजिट करने के बाद अगर मैं बात करूं कि ये कौन सा पेज ओपन कर रहा है, तो ये ब्लॉग वाला पेज ओपन हो रहा है। मैं आपको क्लियरली बता रहा हूं, ये जो पेज ओपन हो रहा है ये क्या हो रहा है, ब्लॉग वाला पेज ओपन हो रहा है। मगर मुझे क्या चाहिए, ये Homepage पहले नंबर पे ओपन होना चाहिए। अब देखिए होम पे क्लिक करने पे पेज ओपन हो रहा है होम, मगर मैं क्या चाहता हूं कि जैसे ही मैं वेबसाइट को ओपन करूं सबसे पहला पेज ही मेरा क्या टारगेट होना चाहिए, Homepage टारगेट होना चाहिए। ये सारा प्रोसेस कैसे होगा ये मैं आपको बता देता हूं। देखिए अभी क्लिक के बाद यूआरएल क्या बन रहा है, मैं चाहता हूं इस यूआरएल पे जो लोकल होस्ट ब्लॉग वेबसाइट है उस यूआरएल पे मेरी वेबसाइट क्या होनी चाहिए, खुलनी चाहिए और उसमें Homepage मेरा पहला पेज खुलना चाहिए। तो ये कैसे प्रोसेस होगा देखिए ये मैं आपको बता देता हूं। आपको जाना है डैशबोर्ड में, डैशबोर्ड में आपको जाना है अपीयरेंस के अंदर कस्टमाइज में, ठीक है। अपीयरेंस के अंदर अपने को कस्टमाइज में जाना है, कस्टमाइज में जाना है Homepage सेटिंग। देखिए इस थीम के अंदर लिखा हुआ है, देखिए WordPress डिफॉल्ट के अंदर Homepage सेटिंग है यहाँ पे। अब मैं एक चीज बता देता हूं, देखिए किसी थीम में बाहर की साइड भी मिल सकता है आपको Homepage सेटिंग, किसी थीम में अंदर की साइड ऑप्शन आ सकता है। तो ये थीम पे डिपेंड करता है कि ऑप्शन कहां पे आता है, मगर ऑप्शन जरूर आएगा, ये मैं आपको क्लियर कह देता हूं कि ऐसा नहीं है कि ऑप्शन ना आए। ऑप्शन तो हंड्रेड परसेंट आपकी थीम में क्या होगा, होगा ही होगा कि Homepage कौन सी, आप Homepage को कौन सा पेज सेट करोगे, ये ऑप्शन थीम हमें क्या करता है, प्रोवाइड कराता है। तो आपको जाना है WordPress डिफॉल्ट के अंदर Homepage सेटिंग, ये ध्यान रखिए इस थीम के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, ये जीटा थीम हमने यूज किया उसके अकॉर्डिंग। यहां पे अ स्टैटिक पेज, ये देखिए योर Homepage डिस्प्ले में अ स्टैटिक पेज पे क्या करना है, रेडियो बटन पे चेक करना है और Homepage सेटिंग में बताना है कि आपको कौन सा पेज ओपन करवाना है। यहां से आप सेलेक्ट करके ये होम आप यहाँ पे क्या कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे और यहां से आप पब्लिश कर देंगे। अब पब्लिश करने के बाद देखिए मेरा यूआरएल क्या है, local host blog website and यहाँ पे ब्लॉग सारे दिख रहे हैं। मगर अभी क्या होगा, जो आपका पेज टारगेट होगा वो Homepage क्या होगा, यहाँ पे टारगेट होगा। देखिए और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपका जो पेज ओपन हो रहा है वो क्या हो रहा है, Homepage आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है। तो अभी हमने ये देखा कि हम Homepage को कैसे सेट करेंगे फ्रंट पेज पे, या किसी भी पेज को कैसे सेट करेंगे फ्रंट पेज पे। तो अपने को जाना है अपीयरेंस के अंदर कस्टमाइज, कस्टमाइज में WordPress डिफॉल्ट, WordPress डिफॉल्ट के अंदर Homepage सेटिंग।
अब देखिए ये तो हो गया पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या है, कहां से मैं इसको चेंज कर पाऊंगा वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए आपको जाना है डैशबोर्ड के अंदर ही, आपको जाना है यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर रीडिंग में। देखिए सेटिंग के अंदर रीडिंग में योर होम पेज डिस्प्ले ये लिखा हुआ है। देखिए अगर मैं ये चेक कर दूंगा तो मेरा पोस्ट वाला पेज फिर से शो हो जाएगा, मगर हमें स्टैटिक पेज पे करना है और होम पेज में हमें क्या सेलेक्ट करना है, यहाँ से होम को सेलेक्ट कर लेना है। अब देखिए सेलेक्ट कर रखा है इसलिए ऑलरेडी सेलेक्ट दिख रहा है। अगर आप कहते हैं होम पेज पे कोई और अबाउट कॉल करना है तो अबाउट कॉल कर सकते हैं, ब्लॉग कॉल करना है तो ब्लॉग तो ऑलरेडी क्या होता है योर लेटेस्ट पोस्ट पे कॉल होता है। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि आप होम पेज पे कोई भी पेज क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। और यहां से आके आप इसको क्या कर देंगे, सेव कर देंगे। अगर आप कुछ चेंजेस करते हैं तो, और वेबसाइट पे जाकर करेंगे तो रिफ्रेश करेंगे तो आपको क्या होगा, दिख जाएगा कि आपका पहला पेज कौन सा ओपन हो रहा है। तो आप दो तरीके से सेट कर सकते हो अपने फ्रंट पेज को, कोई सी भी पेज को बना सकते हो आप फ्रंट पेज। ये दो तरीके से मैंने आपको क्या किया है बताया है। ये इसलिए जरूरी है, मैं आपको एक चीज बता देता हूं, ये इसलिए जरूरी है कि आप अपनी वेबसाइट में फ्रंट पेज तो अलग ही रखना चाहेंगे ना, ब्लॉग वाला पेज अलग होगा और फ्रंट पेज अलग होगा। अगर मैं ब्लॉग वाले पेज को ही फ्रंट पे दिखाऊंगा और मान लो कोई मुझे अच्छा सा डिजाइन फ्रंट पे दिखाना है तो अपने को ब्लॉग वाले पेज पे काम नहीं करना पड़ेगा, हमें अलग से पेज बनाएंगे, उस पर पूरा का पूरा डिजाइन करेंगे और उसको सेट कर देंगे फ्रंट पेज पे। तो अभी हमने देखा कि हम होम पेज को कैसे सेट करते हैं फ्रंट पेज पे, मतलब किसी भी पेज को आप कैसे सेट करेंगे फ्रंट पेज पे, ये सारा प्रोसेस हमने देखा।